गुड मॉर्णिंग फ्रेंट्स तुडें आज हम जो स्टॉक मार्केट का गुरू ग्यान है उसके अंदर हम मैगडी के बारे में जानेंगे और यह मैगडी क्या है यह मुविंग एवरेज 12 की मुविंग एवरेज है यह बारा की है यह 26 की मुविंग एवरेज है और जो सिगनल लाइन है नाइन वह इन दोनों का जो डिफरेंस है उसकी नाइन डे एम में हैं यह सब की सब जो है यह एक्सपोनेशल मुविंग एवरेज हैं जो हमेशा अवेलेबल रहती है फ्रेंट्स मैंने एक वीडियो दिया था वीडियो नमबर 136 दैट इस एक्स फैक्टर इन मुविंग एवरेजेज प्लीज उस वीडियो को पहले देख लीजेगा तो यह वीडियो आपको ज्यादा समझ में आएगा और मुझे लगता है कि आपको एक बार दरूर देख लेना चाहिए ओके सो फ्रेंक जो मैंडी है इस एक्चुली एंडिकेटर यह लीडिंग इंडिकेटर नहीं है कि आगे क्या होगा जो कुछ चीज हो चुकी है उसके बारे के अंदर यह बता रहा है और यह क्योंकि यह मुमेंटम बताता है तो मालूम पढ़ता है कि उसका डिरेक्शन क्या यह बता है यह बारे को चब्सक्राइब गटा सकते हैं उसके बाद वह हमारी मैडी लाइन आएगी जो की रेड लाइन है और यह मैडी लाइन का जो 9 EMA है यह हमारा सिगनल लाइन यह सब बने बनाए आते हैं आपको कुछ केल्कुलेट करनी की जरुरत नहीं है आपको Tech आपको मैड इक को इंस्टाल करना है मैडी को ही असको इसको इंस्टाल करना है लगाना है हमेशा हम जो है सीपना यह जो ऑपर है उतना यह bullish है और जो यह zero और यह जो blue line है हम हमेशा इसके direction को ही follow करते हैं तो अब दो मिनट में friends देख लेते हैं कि यह जो Magdy है यह है क्या friends यह जो Magdy है यहां पर यह जो है हमारा price chart है ठीक है हम हमेशा lower cross के ओपर जो price आती है उसको buy करते हैं और जो अपर क्रॉस के ऊपर जो प्राइस आती है उसको सेल कर लेती है यह कि यह जो है चार्ट नहीं है यह लाइन चार्ट है कोई भी चार्ट हो उससे कुछ फरक पड़ता नहीं है जैसे यह क्रॉस हम को यहां पर मिला हमने इसको यहां पर जो है सेल कर दिया वैसे ह हमको देखना यह है कि divergence अब बोलते हैं कि convergence and divergence तो divergence कहां पर है यहां पर यह देखिए कि दो इसके जो टॉप से लेकिन जो प्राइस यह टॉप्स नीचे जा रहे हैं यह बोल रहा है कि price को नीचे गरना यह हमेशा नहीं मिलता है divergence यह कभी कभी मिलता है shares के अंदर लेकिन यह जो है यह मैं क्या बोलूँ कि वैसे तो यह जो RIS है यह itself जो है यह 90% correct है इसको अगर देखेंगे तो साल में एक दो बारी किसी share में मिलेगा लेकिन यह और भी अच्छा इसका signal है जो कि confirm करता है कि price जो है यह गिर रही है friends अब यह price chart को समझने के बाद और यह जो यह सब चीजें जो है यह हमको जो है charting.com पे मिल जाएंगी friends मैं आपको एक disclaimer देना चाहता हूँ कि यह जो है मेरी आपके मेरी कोई responsibility नहीं है as a statutory disclaimer कि आपको profit होता है कि loss होता है उनकी आप जो वो है जरूर राय जरूर ले दिशेगा ठीक है तो यह है जहां तक मैंगी का सवाल है अब इसी मैंगी को हमें एक real chart के ऊपर जाके देख लेते हैं कि जो divergence है यह क्या है और यह buying और selling price से क्या आती है thank you very much अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज आप जो है like का बटन दवाईए और bell का बटन दवाईए friends आपको अगर future में मेरे हाँ friends इहाँ पर हूं आ गया है अब अवाफ़ friends इहाँ पर देखे के यह यहाँ पर जो है यह मैंकडी है मैंकडी का यह top है और यह देखें यह नीचे की तरफ जा रहा है ठीक है न और यह देखें separat में यह खातली चले यहां पर आप खरीदे और जहां पर यह उपर क्रॉस लगा है वहां बेश दीजे नीचे क्रॉस लगा है खरीदे और उपर जहां क्रॉस लगा है बेश दीजे ऐसे ही यहां पर है जितना यह देखे यहां पर क्रॉस लगा है इदर आप बेश दीजे चलिए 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 चल यह दोनों जो आपे ऑग यह जो इन पिशन जो है कि किनी जोसे पर्यस यहां पर करते हैं यह क्या होगा लेकिन फिर भी फ्रेंट से एक जो हमारा जो एक नॉर्मल रहता है कि हम उपर वाली प्राइस पर बेश देते हैं नीचे पर खरीद लेते हैं तो यह जो है यह भी अपनी जगा ठीक है लेकिन यह डाइवर्जेंस है इसका एक्ट तुड़ा चाहता है बस मैं आपको इतना ही क कि अपको कि अपको कि बाता ही और मैं आपको है घ्लिए रहा है जाएवर्जेंस है राइवर्ट